वेलकम टू डारेक्ट एडमिशन सेंटर दोस्तो आज मैं आपको ए नायरस के ओन डिमान एगजाम जनवरी से मार्च दोहायते इसके बारें बताऊंगा तो दोस्तो इस वीडियो कौन तक देखे ताकि से भी जनकारी आपको प्तात हो सके दोस्तो यदि आप हमारे थुरू ए एक दोहायते इस प्रवाटसप के दरशांपर कर सकते हैं और अपना एडमिशन हमारे थुरू एनियोस में 10 12 में करवा सकते हैं जी हैं आपका एक्जाम ओन डिवान के थुरू दह जनवरी से ले करके 30 मार्च दोहायते इस के बीच में आप कभी भी आपने इच्छा अनुस गौर्मेंट की मात एक ओपन बोर्ड है तो दोस्तो आप इसमें 10 12 में एडमिशन ले सकते हैं इसकी पूर्ण मानता है दोस्तो साथी साथ इंडिया में जितने भी वैलिड बोर्ड है उसके वरिफाई करने का लिंक दे दिया हूँ वहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं कि कौन-कौन से बोर्ड वैलिड है उसमें से आप किसी भी बोर्ड में आप एडमिशन 10 12 में ले सकते हैं दोस्तो यह ओर्ण डिमान एजाम जन्वरी से 30 मार्च दोहरा थेस का एडमिशन नोटिके किसन है दोस्तो जैसे कि आप इसकीन पर देख पा रहे है डेट अपर रज एडमिशन ले सकते हैं और इस बीच अपने इच्छा अनुसार डेट में आप ओन डिमान एग्जाम दे सकते हैं दोस्तो आपका एग्जाम 10 जन्वरी 22 23 से 30 मार्च 22 23 के बीच में होगा जो आप खुद से आपने 24 के डेट में आप एग्जाम दे सकते हैं जिसे हम लोग ओन डिमान एग्जाम कहते हैं या आपके डिमान के अनुसार आप ऑन एग्जाम लेगी दोस्तो इसमें विए सारे इडमिशन ले सकते हैं जो टेंट या ट्वल्थ में लास्ट फाइव व्यर्स में जी हां लास्ट पांस सालों में ऐना का मैंपार्टमेंट आईए या पास कर जो pass कर गए हैं वो marks improvement के लिए marks बयाने के लिए exam देंगे और जो fail कर गए हैं वो pass होने के लिए exam देंगे दोस्तों यदि आप NIS में 10th made मिसे लेना चाहते हैं on demand में तो आपको document लगेगा 10th class का pass या fail mark sheet, अधार card, photo और signature और यदि आप 12th class medicine है चाहते हैं तो आपका document लगे है 10th class का mark sheet, 12th class का pass या fail mark sheet, अधार card, photo और signature दोस्तों यह document आप हमारे WhatsApp नंबर पे आपको WhatsApp करनी है फिर आपका admission processing fee 500 payment करना है फिर आपको admission process होने के बाद आपको 1500 payment करना है दोस्तों यदि आप fail है तो इसमें 2 subject का marks आपको transfer हो जाएगा और 3 subject का exam आपको देना परेगा दोस्तों यदि आप 4 subject में भी pass है तो भी आपको 2 subject का marks transfer होगा और 3 subject का exam देना होगा यह NIS का rules के नुसार है और यदि आप एक subject में pass है तो आपको 1 subject का marks transfer हो जाएगा और आपको 4 subject का exam देना होगा दोस्तों यदि आप हमारे थूरे एडिमिशन लेंगे तो आपको study materials, important questions, previous questions आदि आनिक से उदावबलत कराए जाएगी और दोस्तों यदि आप थोरे सा भी मेनत करेंगे हमारे guidance के नुसार तो यह 100% assurity है कि आप 10th or 12th आसानी से आप pass कर जाएगे तो आप हमारे थूरू एडिमिशन में 10-12th मेंडिशन ले सकते हैं और घ्यार बैठे 10-12th पास कर सकते हैं दोस्तों इससे समधित कोई doubt हो तो comment आवेस करें आप WhatsApp भी कर सकते हैं दोस्तों यह WhatsApp नंबर है इस पर call ना करें call करने पर आपको switcher बतायागा लेकिन जैसे एक वह WhatsApp मेसेज करेंगे आपको immediate reply मिल जाएगा तो call ना करें WhatsApp मेसेज करें दोस्तों एडमिशन के लिए record documents WhatsApp करने के बाद आपको calling number रुपलप्त करा दिया जाएगा जिस पर आप final बात करके आप हमारे थूरू एडमिशन ले सकते हैं दोस्तों इससे सम्मानित कोई doubt हो तो comment अबस करें उसका reply इम्रिद दिया जाएगा और वीडियो पसंद देवात लाइक अबस करें तता इससे अपने ग्रूपों एवान दोस्तों को भी सेय करें ताकि उन्हें भी इसकी जनकारी हो सकें थैंक्यू